हमारे साथ कॉंगरेस के नेता हरीश रावद जी है एनर्सी के लिस्ट आई जिसमें करीब 19 लाक लोगों को इस लिस्ट से बाहर किया गया है हाला कि उनकी नागरिकता पर अभी सवाल खड़ा नहीं हुआ है लेकिन उनको लिस्ट में शामिल नहीं किया गया है हरेश जी यह ज इनियन सीटिजन एनर्सी से बाहर नहीं रहना जाए जो प्रोसेस है उस प्रोसेस के अंदर उसका नाम इंक्रूड होना जाए है और यह कॉंगरेस की लगातार कोशिशों का फ़ल था कि फर्स डाप लिस्ट में जो 40 लाक से जाग लोग जो है जिनको भाजपा ने घुषप लोग बाहर रह गए हैं उनमें से भी कुछ लोग उनमें से भी बहुत सारी जो सूचना है हमारे प्राणूबिक तौर पर है वो जैनियून इंजन सीजिजन है तो हमारा स्टैंड जो पहले से है कि कोई जैनियून इंजन सीजिजन जो है वो बाहर नहीं रहना चाहिए नर् और प्रतेक जैनुएन इंजन सिटिजन का राइट प्रोटेक्ट होना चाहिए जो साथ दिन के मियाद दी गई है सर वो क्या ठीक है हमने उस पर जरूर जो है 120 दिन की बात कही है और हमने एक मेरी अपनी राय है अभी और कि यह समय सीमा बढ़ाई जानी चाहिए पिर भी जो गुस्पेठिये हैं अडिन्टिफाई होते हैं तो उस पर कॉंग्रेस का क्या रोका है दिखे पहले एक चीज फाइनलाइज तो हो जाए और एक प्रोश्रस अभी आधे में है तो इसलिए यह भाज़पा है जो गुस्पेठिये सब्दिक का राजनितिक फाइदा उठाना और कॉंग्रेस है जो जैन्यून इंजन सिटीजन्स के राइट को प्रोटेक्ट करना चाहती है तो यह थे कॉंग्रेस के नेता हरी शावा जिनका कहना है कि सरकार का यह फैसला है उस पे इनको कोई अतराज नहीं है लेकिन जिन लोगों को लिस्ट से बाहर रखा गया है उन को नाइक तरीके से समर्थन देगी ताकि उनका नाम इसमें दुबारा शामिल हो सके अगर उनके पास सही दस्तावेस मौजूद है कामरा में जहांगीर के साथ प्रशांदेव न्यूज 24 दिल्ली कर दो